Hello everyone, hope you guys are doing great. So here I am with another video. I hope आप सब ठीक होंगे, अपनी लाइफ से एंजॉय कर रहे होंगे। इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपने makeup brushes को कैसे वॉश करती हूँ। ये मेरा फाउंडेशन ब्रश है जिसका बिफोर एंड आफ्टर आप लोग देख सकते हो। इसी तरह कुछ ही देर में आप अपने makeup brushes को भी नीट एंड क्लीन कर सकते हो। अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो then don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel. और अगर आप लोग न्यू हो तो बेल आइकन को प्रेस करना नहीं भूलिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को ईजिली मिल जाए। अच्छा, तो makeup brushes को वॉश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हमारे फेस brushes गंदे होते हैं, उनमें बैक्टीरिया आ जाता है, जो भी हम फेस makeup अप्लाई करते हैं उनके पार्टिकल्स उनमें रहते हैं जो कि बैक्टीरिया पैदा हो जाता है, और जब हम उन brushes को रेगुलर यूज़ करते हैं तो उससे हमें एक्नी हो जाती है या और भी स्किन प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो इसलिए अगर आप बहुत ज़्यादा डेली बेसिस पे makeup यूज़ करते हो, डेली बेसिस पे अपने brushes यूज़ करने होते हैं, तो आप एटलीस्ट वीक में एक दफ़ा अपने brushes को ज़रूर वॉश किया करें। और अगर आप ऑफ एंड ऑन makeup करते हैं तो फिर मंथ में एक दफ़ा आपने makeup brushes को ज़रूर वॉश कर लेना है। बहुत ईजी और सिंपल वे आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा एक बाउल, और मैं लेती हूँ बॉडी वॉश। अगर आपके पास बॉडी वॉश नहीं है तो आप शैम्पू भी ले सकते हो। ये स्विस मिस का बॉडी वॉश है, आपके पास जो भी है आप यूज़ कर सकते हो। अच्छा, मैंने नीम गर्म पानी लिया है, बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं लिया और ठंडा पानी भी नहीं लिया। नीम गर्म मैंने पानी लिया है, उसमें एक टेबल स्पून मैंने बॉडी वॉश का डाल दिया है। आप शैम्पू भी यूज़ कर सकते हो। इसको मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी ब्रश के साथ ही, और इसमें अपने सारे makeup brushes को डाल दूँगी। फेस brushes भी हैं और जो मेरे आई makeup brushes होते हैं सब brushes इसमें मैं डाल दूँगी। और इसमें brushes को डाल के एटलीस्ट मैं थर्टी मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी, ठीक है। थर्टी मिनट्स के लिए आपने छोड़ देना है और आपने बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना। अगर आप लोगों ने अपने beauty blenders वगैरह या sponge वगैरह भी sponge वगैरह clean करने हैं तो वो भी आप इसी मेथड से कर सकते हो। अच्छा, थोड़ी देर बाद आपने क्या करना है कि सारे brushes को ऐसे लेना है और सर्कुलर मोशन में बाउल के अंदर ही आपने इस तरह से अपने brushes को जो है करना है, ताकि जो भी डर्ट है, जो भी makeup है, वो सब अच्छे से ब्रूसल्स के अंदर से clean हो जाए। brushes अंदर से जो ब्रूसल्स होते हैं ब्रश के, सब जो है वो clean हो जाएं। और आप लोग देख सकते हो कि इतने आधा घंटा छोड़ने के बाद ही मेरे brushes आधे से ज़्यादा साफ़ हो चुके थे। अब मैं इनको जो है ऐसे ही अंदर सर्कुलर मोशन में करूँगी और इससे जो है ब्रूसल्स अंदर से अच्छे से साफ़ हो जाएंगे। ये आप लोग देख सकते हो कि जो पानी है वो बिल्कुल अब गंदा हो चुका है, जितना भी makeup जो भी डर्ट है वो सब पानी में है। तकरीबन यहाँ पे मेरे brushes जो हैं वो clean हो गए थे। उसके बाद अगेन मैं थोड़ा सा गर्म पानी ले रही हूँ और इसमें मैं डालूँगी टू टू थ्री ड्रॉप्स डिटॉल के। और इससे क्या होगा कि जो भी बैक्टीरिया वगैरह है, और मैं अपनी तसल्ली के लिए ये ज़रूर करती हूँ ताकि मुझे एक्नी हो जाती है, तो इससे क्या होता है कि मेरे मुझे तसल्ली हो जाती है कि मेरे brushes जो हैं वो clean हो गए हैं और मुझे फिर कोई एक्नी वगैरह का इशू नहीं होता।
तो ये स्टेप जो है वो एक ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो आप कर सकते हो, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। Two to three drops Dettol के ऐड करने होते हैं बस, और इसको भी मैं फिफ्टीन टू ट्वेंटी मिनट्स के लिए ऐसे ही छोड़ दूँगी, ठीक है। और उसके बाद अगेन मैं इसको सारे brushes को वही प्रोसेस रिपीट करूँगी जो सर्कुलर मोशन में करना होता है। सारे brushes को मतलब एक से दो सेकंड्स के लिए ना ऐसे सर्कुलर मोशन में करूँगी ताकि अगेन कुछ भी पार्टिकल्स वगैरह भी हैं या makeup रेजिड्यू कुछ भी है वो मेरे brushes अच्छे से clean हो जाएं। और यहाँ पे सारे brushes जो हैं वो अच्छे से clean हो चुके थे। और अगर आप चाहते हो, अगर आपके brushes बहुत ज़्यादा गंदे हैं, मेरे भी बहुत गंदे थे, अगर आपको लगता है कि आपके brushes साफ़ नहीं हुए अभी, या अभी उन पे कुछ है या डर्ट वगैरह है या अभी makeup लगा हुआ है, तो आप उसी पानी में इस तरह से अपने brushes को जो है आप ऐसे कर सकते हो, रब कर सकते हो ताकि जो भी डर्ट है वो अच्छे से निकल जाए। और इसको मैं अभी थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ूंगी कि थोड़ी देर छोड़ने के बाद सब brushes को स्क्वीज़ करके मैं सेपरेट कर लूँगी, सब brushes को ऐसे निकाल लूँगी साइड पे। आपने ये ध्यान रखना है कि बहुत ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना, हल्का नीम गर्म आपने पानी लेना है। और इसी में आप beauty blenders भी इसी सेम मेथड से वॉश कर सकते हो, वो भी बहुत अच्छे से वॉश हो जाते हैं। और brushes आप लोगों के सामने है कि इतने अच्छे से clean हो गए हैं, जो भी रेजिड्यू वगैरह कुछ भी बाकी नहीं है। और ये यहाँ पे सिर्फ ये डेटॉल वाला पानी है, कोई भी makeup वगैरह आपको इसमें नज़र नहीं आ रहा होगा। तो इसका मतलब कि हमारे जो brushes हैं वो अच्छे से वॉश हो गए हैं। इस स्टेप के बाद brushes अच्छे से clean हो गए हैं, डिसइनफेक्ट हो गए हैं। और इसके बाद जो मैं थर्ड स्टेप करने वाली हूँ वो टोटली ऑप्शनल है। आप यहाँ तक करके अपने brushes को ड्राई कर सकते हो, बट मैं थर्ड स्टेप भी करती हूँ। अगर आप चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो स्किप कर दीजिएगा। मैं आप लोगों को दिखाने के लिए यहाँ पे कर रही हूँ। आप लोगों ने ये वॉश बेसिन के पास जाके करना है कि पानी के नीचे एक दफ़ा अपने brushes को यूँ रब करना है ताकि जो भी डेटॉल वाला पानी है मैं उसको भी निकाल लेती हूँ। आप उस ऐसे भी छोड़ सकते हो, कोई इशू नहीं है। पानी के नीचे आपने एक दफ़ा अपने brushes को यूँ सर्कुलर मोशन में करना है हाथ पे, और इस तरह से जो भी डेटॉल वाला पानी होगा वो भी अच्छे से निकल जाएगा। आप कर सक स्किप, मैं अगेन कह रही हूँ कि आप इसको स्किप भी कर सकते हो। आप पानी देख सकते हो कि बिल्कुल साफ़ है, ठीक है। तो या यहाँ पे brushes बिल्कुल हो गए हैं साफ़ हमारे। अच्छा, उसके बाद आप इनको ड्राई भी कर सकते हो। मैं आप लोगों के साथ इजी मेथड शेयर करती हूँ कि मैं यूँ ऐसे brushes को झटक के ना, ये मैं करके भी दिखा रही हूँ, झटकना है आपने। अच्छा, brushes को clean करना भी ना एक थेरेपी है, और बाजू शायद आपके दर्द करने लग जाएं, लेकिन ये एक थेराप्यूटिक चीज़ है, एक मेंटली रिलैक्स हो जाता है बंदा। और यहाँ पे अच्छा दो स्टेप्स हैं कि आपने, आप जब झटकोगे और अपने ब्रूसल्स को ऐसे करोगे ना तो जो भी एक्स्ट्रा पानी वगैरह है वो निकल जाएगा और आपके फिफ्टी परसेंट brushes यहाँ पे ड्राई हो जाएंगे। आप लोगों के सामने है, मैंने कोई ड्रायर यूज़ नहीं किया, कुछ यूज़ नहीं किया, सिंपली मैंने अपने brushes को ऐसे, ब्रश को ऐसे किया है, क्या कहते हैं, मतलब ऐसे हिलाया है, और ऐसे ब्रिसल्स को करूँगी तो जो भी पानी होगा वो निकल जाएगा। और फिफ्टी परसेंट यहाँ पे brushes ड्राई हो गए हैं। अच्छा, ये कुछ इस तरह का होता है, वो मैं दिखाना भूल गई थी। इस तरह का पानी पानी होगा, तो जब आप उसको ऐसे करोगे इसके ब्रूसल्स को ऐसा करोगे तो ये देखोगे पानी निकलता है, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो आप ओवरनाइट रखो, फिर ज़्यादा देर भी लग सकती है brushes को ड्राई होने में। इस तरह से अगर आप रात में करते हो, सुबह तक आपके brushes बिल्कुल ड्राई हो जाएंगे और इस तरह फिफ्टी परसेंट ड्राई हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे सारे brushes हो गए हैं clean. ये है फाउंडेशन ब्रश जिसका सबसे ज़्यादा इशू होता है, जो सबसे ज़्यादा मुश्किल से साफ़ होता है, क्योंकि फाउंडेशन इतनी ईजिली निकलती नहीं है ब्रूसल से। और यहाँ ये आप लोगों के सामने आप लोग देख सकते हो कि कितने अच्छे से नीट और clean हो गया ब्रश। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो। नेक्स्ट वीडियो आप लोगों को किस टॉपिक पे चाहिए वो भी आप लोग मेरे से शेयर कीजिएगा, Comment सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो कैसी लगी है, अगर आप लोगों के पास कोई टिप है या आप कैसे अपने makeup brushes साफ़ करते हो मुझे ज़रूर बताइएगा Comment सेक्शन में, मैं वो भी ट्राई करूँगी। कहेंगे तो वीडियो भी बनाऊँगी आपके मेथड से, जैसे आप makeup brushes अपने साफ़ करते हो। सो या ये थी जी आज की वीडियो। और अगर आप लोग मेरे चैनल पे न्यू हो तो वीडियो को ज़रूर Like कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा। अच्छा, यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ कि नेक्स्ट मॉर्निंग जब brushes बिल्कुल ड्राई हो गए थे ना, तो ये आप लोग देख सकते हो शाइन चेक कर रहे हो ब्रूसल्स में कि इतने अच्छे से ऐसा लगता है कि बिल्कुल न्यू brushes अभी ख़रीदे हैं, इतने अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। और इवन के जो ब्रूसल्स हैं ना बिल्कुल फ्रेश हो जाते हैं, ये आप लोग देखो। और इससे ना makeup करने का भी मज़ा आता है, क्योंकि जब brushes गंदे होते हैं ना तो brushes हार्ड हो जाते हैं। और ये फाउंडेशन ब्रश है, इसके आप ब्रूसल्स देखो कि कितना शाइन कर रहे हैं और इतने अच्छे से clean हो गए हैं। तो आप लोग ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा कि आप लोगों के brushes साफ़ हुए हैं और मेथड आप लोगों को ये कैसा लगा है।
I hope you guys like this video. Don't forget to like, share and subscribe my YouTube channel.